हेलो फ्रेंड्स, Free Pal में आप सबका स्वागत है। आज हम Free Pal में आपके लेके आए राजस्थान में जो गणगौर होती है उस पर पूजते ना, वो वाले गुने लेके आई हूँ कि घर पे कैसे बनाएं हम। कई बार क्या होता है, हम लोग कई बार मैं नहीं मिल पाते मार्केट में, तो हम सोचते कैसे करें, कैसे पूजा करें। अब आप टेंशन फ्री हो जाइए, आज मैं बहुत आसान विधि बताऊँगी ताकि हम घर पे गुने बना बना सकते हैं। ठीक है, तो हम स्टार्ट करते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग ना मैदा लेंगे। अब ये मैदा मैंने ना वैसे चार कप लिए, चार कप मीन्स 500 ग्राम, आधा किलो मैदा है। आप अपने अकॉर्डिंग जितने ले सकते हो, कम ज़्यादा जितने से आप पूजा करते हो, पूजने में रखते हो पूजा में, उतने अकॉर्डिंग ले सकते हो। मैंने चार कप मैदा लिए है। ठीक है, अब इस चार कप मैदा मीन्स आधा किलो मैदा, इसमें मैंने सौ ग्राम तेल लिया है। ये रिफाइंड ऑयल है, आप ये चाहो तो घी भी ले सकते हो, मेजरमेंट सेम रहेगा, चाहे घी लो या तेल लो, मेजरमेंट सही सेम है। मैंने ऑयल लिया है, आप घी भी ले सकते हो। सौ ग्राम लिया है, लेकिन हम लोग इसको ना कम ज़्यादा करेंगे, मीन्स ज़रूरी नहीं सौ ग्राम ही लगे, कम भी कर सकते हैं, ज़्यादा भी ले सकते हैं थोड़ा। ठीक है, तो हमको देखना है कि मैदा में, जैसे मैदा में ना, जैसे मुठिया होती है ना हाथ में, लड्डू जिस टाइप में बन जाते हैं ना, उतना हमको ऑयल डालना है इसके अंदर। पहले हमको ना और थोड़ा ऑयल डाल के ऐसे मैश करना है हाथों से, ताकि सब में ना ये ऑयल लग जाए। ठीक है, तो हम लोग अच्छे से इसको मैश करेंगे। फिर हम लोग जब मैश करने के बाद हम लोग देखेंगे कि इसकी मुठिया बनती नहीं बनती। अगर आपको लग रहा है कि मुठिया बन गई है तो ऑयल फिर अगर बच गया तो वो मत डालना, अगर लगता है कि नहीं बन रही तो थोड़ा और एक्स्ट्रा डाल सकते हो। देखो ये ना, देखो मेरा बन चुका है, लेकिन हमें लग रहा है कि थोड़ा सा और डाल देती हूँ मैं, कुछ चल जाएगा थोड़ा सा, बस इतना सा। ठीक है, अभी मेरा बच गया, अब मैं नहीं डालूंगी, इसको मैश करेंगे। ठीक है, तो इसको मैंने किया है। अब देखो आराम से मेरी ना मुठिया टाइप में नहीं होती, लड्डू टाइप में वो बन जाएंगी ये, तो इसका मतलब मेरा हो गया है ये। अब इसको ना बस ये ध्यान रखना, ये देखो ये बन गया ना मेरा, बस ये परफेक्ट है। इसमें अब ऑयल नहीं डालना है आपको, ऐसे ही बनाना है आपको। फिर हम लोग क्या करेंगे कि मैंने थोड़ा सा ना गुनगुना पानी लिया था, तेज मत लेना, थोड़ा सा गुनगुना ही लेना। अब उससे हम लोग कैसे आटा लगाएंगे, जैसे पूड़ी नहीं बनती, पूड़ी का आटा लगाते हैं अपन, सेम वैसे ही आटा लगाना, मीन्स ज़्यादा टाइट नहीं लगाना, ज़्यादा लूज़ भी नहीं करना है। तो हम लोग ना उसके ना आटा लगा लेंगे इससे। और है ना इसका ध्यान रखना, पानी में मतलब मैंने वन ग्लास तो वन ग्लास मत डालना, थोड़ा थोड़ा करके डालना। ठीक है, तो अब मेरा ये आटा लग गया है। अब हम क्या करेंगे कि ये आटा तो बिल्कुल परफेक्ट लगा, देखो ऐसा ना, देखो मैंने फिंगर डाल के दिखाया। अब हम लोग क्या करें, एक गीला कपड़ा लेंगे हल्का सा, मतलब उसको ना इसके कवर कर देंगे दस मिनट के लिए। इससे क्या होगा कि थोड़ा सा आटा ना अच्छा हो जाएगा, इसमें जो क्रैक्स आते हैं ना वो क्रैक्स नहीं आएंगे, एक जैसा हो जाएगा। ठीक है, अब मैंने ना मेरे दस मिनट हो चुका है। अब मैं इसको ना अच्छे से थोड़ा सा मैश करूँगी इसको अच्छे से, ताकि जो क्रैक्स वगैरह सब निकल जाएंगे ऐसे करने से। देखो जैसे अपन पूड़ी का आटा लगाते हैं ना, जैसे उसमें भी अपन क्रैक्स हटा लेते हैं, सेम ऐसे करना है आपको। ठीक है, पूड़ी बस आट, आटे की बनती है, ये मैदे से बनती है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसके पीस बनाएंगे, लोई नहीं होती है इसके गोल गोल वाली, वो बनानी है। आप देखो दो तीन तरह का बताती हूँ, एक तो ऐसे पीसेस पीसेस करके ऐसे भी कर सकते हो आप, देखो छोटे छोटे करके। ठीक है, और आप ना एक तरीका बताती हूँ छोटे छोटे करके, जैसे पूड़ी के लोग बनाते हो ना पीसेस वैसे भी कर सकते हो और एक तरीका बताती हूँ ताकि उससे इक्वल बने। अब ऐसे ना तुम चार पाँच पीसेस कर लेना जितने आपको, अब ऐसे लंबे लंबे करके नाइफ से ना इसके बराबर के पीस काट लेना आप, इसे मैं ऐसे, ठीक है? ऐसे देखिए आप। इससे क्या होगा कि हम लोग ना क्या कहते हैं ना सब एक जैसे बनेंगे, इक्वल में बनेंगे, नहीं तो आप पूरे आप डायरेक्ट ऐसे भी बना सकते हो बिना उसके भी, ठीक है? अब इसको बना के हम लोग क्या करेंगे, अब बनाना बताती हूँ। ये बीच में ना, ये बीच में बना लिया मैंने, अब आप ना ये लोई ऐसे बीच में फिंगर डाल के और चारों तरफ़ से जैसे मैं कर रही हूँ ना वैसे ही करना है आपको। और एक बात बता दूँ, मैं आपको मेरी साइज़ देख लेना, मेरी इतनी बना बना रही हूँ, इसके अकॉर्डिंग मैंने ये लिया है, लोई लिया है इसका। आप चाहो ना ये पेड़े तो ना क्या कहते हैं ना, जैसे बड़ा बना तो थोड़ा बड़ा ले लो, अगर आप चाहते हो बहुत छोटा बनाना तो और छोटा ले लो, आप अपने अकॉर्डिंग है, ठीक है। अब ये साइज़ के लिए मैंने इतना लिया है, आप देख लीजिए, उसके अकॉर्डिंग लेना कितनी बड़ी साइज़ बनानी है आपको। अब देखो, आप एक तो फिंगर से बनता है और एक आइडिया बताती हूँ मैं, इसमें प्लेट में रख के अपन ऐसे भी कर सकते हैं, ताकि ना इस कैसे भी कर लो ईजिली हो जाएगा। और बस इधर ना जॉइंट है ना, ध्यान रखिए इसमें जॉइंट तो अपने तोड़ा तोड़ के जोड़ा ही नहीं है, तो देखो मेरा कितना अच्छा बन गया। तो ऐसे करिए और फिर बाद में ना ये बनने के बाद में हम लोग क्या करेंगे, देखो ऐसा कर देंगे इस चारों तरफ से, मीन्स एक एक इंच के गैप में ये वाला साइज़ कर देना, ऐसा कर देना, इससे क्या डिज़ाइन बन जाएगी, अच्छा बनेगा, देखना आप। देखिए आप, अब मैं ना चारों तरफ ऐसे कर दूँगी इससे, इससे क्या है बिल्कुल अब देखना बिल्कुल मार्केट जैसे बने, मार्केट में मिलते हैं ना वैसे ही बनेंगे ये। देखिए आप कितना सुंदर बनाना, देखो आप ऐसा ऐसा बनाना आप सबको। अब ना जो बनाई ना सबको ऐसे ही बना लेना आप। मैं एक दो और बता देती हूँ आपको ताकि आपको ईजी रहे। देखो ऐसा करके, देखो मैंने मैश कर लिया था अच्छे से, अब बस बीच में फिंगर डालना है आपको, फिंगर डाल के आपको बस ऐसे ऐसे के ना फिंगर से ही करना है आपको। इसको बेल के नहीं बनता है कभी भी, ये फिंगर से ही बनता है। देखिए आप, है ना। अब इसको ना आप मोटा ही पतले पतला जितना भी जैसे भी रखना है ना आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, कोई वो नहीं है कि आपको कितना मोटा रखना है। वैसे मैंने ना मोटा रखा है ना पतला, बीस साइज़ का रखा है। बस ये ध्यान रखना, अगर आपको लग रहा है ना बीच में थोड़ा सा जॉइंट हट रहा है तो आपको ना ऐसे फिंगर से करोगे ना तो उसमें जॉइंट कर देना आप, मतलब या देखो मैंने कर दिया है। अब चारों तरफ से कितना इक्वल बनाना, बस आप ये ध्यान रखना ऐसे करना है आपको। इससे क्या डिज़ाइन प्लेन नहीं बनेगी, डिज़ाइन वाले बन जाएँगे, अच्छे लगेंगे देखना आप। आपने देखा होगा मेरी पिक्स में स्टार्टिंग में दिखा है ना डिज़ाइन, वो ये मैंने डिज़ाइन डाली ना उससे ही बनाया है। देखिए मेरा बन गया ना, देखो आप ये भी कितना परफेक्ट बना है ना। अब आप ना इसको ऐसे रखना है प्लेट के अंदर, आपको आड़ा करके नहीं रखना, बस ऐसे स्ट्रेट बना बना के ऐसे रखते जाओ हो जाएगा। देखो मैंने बना लिया सारा, आप भी सेम मैंने बताया था ना वैसे दोनों वैसे ही बनाना, और देखो कितना अच्छा बनाना। देखिए आप, अब ना, अब हम लोग क्या करेंगे, ऑयल लिया है मैंने। ये लोग घी में भी फ्राई करते हैं, घी में भी बनाते हैं। मैं दोनों, मैंने इसका मोन भी ना मैंने तेल का डाला है, रिफाइंड का, और ये भी इसमें किया है, मैंने तेल भी चढ़ाया है। अब ये तेल को मैंने चढ़ाया ना, इसको बहुत तेज़ नहीं करते, बिल्कुल लाइट गर्म करते हैं, मतलब गर्म बहुत तेज़ नहीं होना चाहिए, हल्का सा गर्म होना चाहिए, ठीक है। अब देखो ये, ये थोड़ा सा ना पीस था ना, मैंने डाल के देखा है, अब ऐसा हो गया ना, ये आने लग गया है, इसका मतलब मेरा तेल गर्म हो चुका है। तेज़ करोगे तो पता क्या होगा, ये जल जाएगा ऊपर से और अंदर से कच्चे रह जाएंगे आपके गुने बनाए जो, ठीक है। अब मैं डाल दूंगी मेरा हल्का सा, है ना। और पता है, हाँ, गैस की आँच हमेशा कम रखनी, मीडियम पे भी नहीं रखनी, कम पे ही पकाना है। थोड़ा टाइम लेता है लेकिन इसको कम पे ही पकाना है। अब एक एक करके डालना, आराम से धीरे धीरे डालना, जैसे मैं बता रही हूँ ना वैसे ही करोगे ना तो आप परफेक्ट, जो मैं मेरे पिक्स में देखी ना वैसे ही बनेंगे आपके। देखो आप आराम से देखो मैं डाल रही हूँ ना, वैसे ही डालना और गैस की आँच कम रखना, तेज पे जल जाएंगे आपके, बाहर से तो जल जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। अब देखो अब ना ये हो गया ना, अब इसको ना अभी इसको पलटना नहीं है, अभी थोड़ी सी सिकाई नहीं दो और कोशिश करना, जैसे मैंने डाला ना एक एक करके जगह मैं स्पेस बना रही हूँ, ये हो गया ना। इसमें ना जितना ऑयल डाला ना इसमें, हाँ इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप डाल सकते हो। फिर हम लोग क्या करेंगे, जैसे ये लगे ना बस ऐसे, इससे झड़ होती है ना इसकी, इससे ऐसे कर देना है बस आपको ना। और लगे ना आपको नहीं हो रहा तो आप ना चम्मच लेना, चम्मच से इनके हाथ, जैसे मैं झड़ से डाल रही हूँ, आप इस झड़ से भी डाल सकते हो इसके ऊपर ऑयल, ताकि ताकि चारों तरफ ऑयल लग जाए, या स्पून से भी कर सकते हो, ठीक है। और इसको कम कम पे बिल्कुल होने देना, मैं कुछ नहीं कर रही। और फिर क्या करना आप, अब ना पीछे से अपनी जो स्पून होती है ना, मैंने स्पून ली है अपनी खाने वाली स्पून होती है, सब्जी वाली स्पून होती है ना, उसके पीछे से ना थोड़ा थोड़ा ऐसे कर देना, ताकि ना ये चिप चिपके नहीं, कढ़ाई में डालते ना गीले होते हैं, चिपकेंगे भी नहीं। ऐसे देखो मैंने घुमाया, ऐसे कर दो बस, इससे क्या चिपकेंगे नहीं और चारों तरफ ऑयल भी लग जाएगा और आपस में चिपकेंगे भी नहीं। ठीक है, आप बस इनको ध्यान रखना सबको, बिल्कुल ऐसे बनाना आप। तो ऐसे बनाओगे ना तो आपके बहुत अच्छे बनेंगे। और पता है क्या होता है, ये कई बार इसमें डालते हैं ना तो इसकी साइज़, जैसे अपने गोल बनाया, लेकिन इसके डालने के बाद दोनों आपस में चिपक जाते हैं ना ये, तो साइज़ भी ख़राब हो जाती है। तो ऐसे करने से क्या होगा कि साइज़ ख़राब नहीं होगी और बिल्कुल जैसी शेप दी थी ना वैसी ही रहेगी। अब आपको पलटना बताऊँगी मैं इसको कैसे पलटते हैं। आप देखो इसको ना स्पून से भी चेंज कर सकते हो, देखो ऐसे मैं कर रही हूँ ना। और वो चपाती सेकने का चिमटा नहीं आता है, आप उससे पकड़ के भी कर सकते हो, लेकिन I think इससे ज़्यादा रहेगा क्योंकि अभी क्या थोड़ा सॉफ्ट रहता है, चिमटे से हो सकता है टूट जाए या फिर मुड़ जाए वो ना। तो स्पून से देखो मैं जैसे करना, बस तेल का ध्यान रखना, आपके ऊपर तेल नहीं आ जाए, और बहुत आराम से करना, बहुत जल्दी जल्दी मत करना है इसको चेंज करने में। देखिए आप हाँ, मैं भी कितनी आराम से कर रही हूँ ना, धीरे धीरे। हाँ बस ये ध्यान रखना है इसका।
ऐसे करना है आपको। बहुत इजी बनाना, कोई टफ नहीं है, ठीक है। अब इसको कम पे ही रहने देना, बस लास्ट तक भी तेज़ नहीं करना है। अब देखो मैं सिकाई होगी ना मेरी, अभी मेरे बिल्कुल सीख गई, क्योंकि ठंडे होंगे ना तो और कलर देता है, इसलिए मैं उनको सबको निकाल लूँगी। इससे ज़्यादा मत सेकना आप, नहीं तो और ज़्यादा फिर ब्लैक हो जाएंगे, मतलब अजीब से थोड़ा ब्राउन डार्क ब्राउन जाएगा, क्योंकि ठंडे होने पर कलर देगा ये, ठीक है। मेरे बिल्कुल परफेक्ट बने हैं। देखो मैं सारे निकाल लूँगी। अब मैं आपको ना ये तो बन गए, अब मैं आपको आज अब दो तरह के बता रही हूँ आपको। अब एक मैंने इतना बड़ा लिया है, एक जो बड़ी साइज़ हो गया, अब छोटी साइज़ भी बनाना बताऊंगी कैसे बनाते हैं, उसका तरीका अलग है। हम एक ना चपाती बनाते हैं ना, वैसे इसको बेल लेंगे। अब हम लोग क्या बेलने के बाद मैं क्या नाइफ़ लूँगी, इससे ना ये लंबी लंबी ये लाइन कर लूँगी आप, देखिए आप। अब ना ये भी हमको पतला ही बेलना है, मोटा नहीं रखना है। इसमें ना काफ़ी सारे बन, इसमें ही काफ़ी सारे बन जाएंगे, देखो आप, है ना। अब फिर क्या करेंगे हम लोग, ये लेंगे, आराम से लेना। देखो मैंने कितने पतला रखा है ना, सेम ऐसे। अब पता है इसको फिंगर से बनती है, देखो ऐसे ऐसे मैंने फोल्ड किया ना, वैसे करना, वापस बताती हूँ मैं आपको। और फिर क्या है, इसको जॉइंट को अच्छे से प्रेस करना, दबा के जॉइंट, हाँ ये दबाना ऐसे। अगर आपने इसको यही ऐसे नहीं दबाओगे ना तो पता क्या होगा, ये जब फ्राई करते हैं ना तेल में तो ये खुल जाएंगे। देखो मैंने बना लिया, ऐसे करके आप बना लेना सारे। देखो अब क्या करना है, ऐसे ऑयल भी इसको, इसमें इसको भी हम लोग कम ही रखेंगे, तेज़ नहीं करेंगे। देखो आप अब ऐसे एक एक करके डालना, एक साथ मत डालना, जैसे मैं डाल रही हूँ ना वैसे डालना। एक साथ डाल दोगे ना तो फिर पता है पूरी शेप भी बिगड़ जाएगी और सारे चिपक जाएंगे। जैसे मैं एक एक डाल रही हूँ ना, बहुत ईजी आराम से डल जाएंगे। देखो अब कम कम पे बनाया है मैंने। अब देखो ये भी, ये भी मेरे बन गया है। अब इसको भी मैं क्या करूँगी, निकाल लूँगी ना, क्योंकि बाद में कलर देगा ठंडा होने पे, ठीक है। अब मैंने ये निकाल लिया है। अब देखो आप, मेरे ये भी बन गए। और ये अब क्या करेंगे हम लोग, शक्कर चढ़ाएंगे इसके ऊपर। ये तो बन गए, लेकिन इसके लिए क्या करेंगे, इसको बिल्कुल ठंडा होने के बाद चढ़ती है। गर्म में कभी शक्कर मत चढ़ाना, ठंडा होने के बाद करना, ठीक है। अब अब मेरे क्या ठंडा हो चुका है, मैं चाशनी बनाना बताती हूँ जिसमें शक्कर चढ़ानी है। अब मैंने क्या किया, एक भगोनी लिए, कोई भी बर्तन ले लेना, और उसमें ना मैंने एक कटोरी, मतलब जैसे आपने चार कप लिया ना, चार कप में एक कप शक्कर डालना उसी कप से, और थोड़ा सा ही पानी डाला है मैंने इतना सा। और ध्यान रखना बस आप कि आधा किलो में, मतलब जैसे आपने चार कप लिया, आधा किलो में चार कप हुआ तो एक कप शक्कर डालनी है। और शक्कर पता है थोड़ी कम ज़्यादा भी कर सकते हो, कोई वो नहीं है। और थोड़ा सा पानी डालना आपको ज़्यादा, जैसे एक एक कप लिया तो ये चम्मच है ना, बस इतनी भर के चम्मच में पानी डाल देना इसके अंदर। और फिर हम क्या करेंगे, इसको चाशनी ना, मतलब एक तारीख चाशनी लेंगे और तेज़ पे पका लो, इसमें नहीं कि कम करो, आप तेज़ पे ही बना लेना। और इसको ना बिल्कुल पतली चाशनी में बताऊँगी, तार भी बताऊँगी मैं आपको कैसे बनते हैं, वैसे बनाना आप। बस ये ध्यान रखना, गुणे ठंडे होने के बाद भी आपको चाशनी चढ़ानी है, ठीक है। ये मेरी मेल्ट होगी, पूरी शक्कर पिघल रही ना। अब मैं आपको ना इसका ना तार बनाना बता बताऊँगी कितनी लेनी है आपको। बस है ना, दाने नहीं लेना चाहिए, और ये ना क्या कहते हैं, पूरी शक्कर मेल्ट हो जाए, इतनी हमको ना ये चाशनी बनानी है। मेरी चाशनी भी परफेक्ट हो गई है। मैं तार बताती हूँ आपको एक बार, बस एक तार से ज़्यादा नहीं लेना, मतलब ये देखो तार बताती हूँ, ये तार बन गया ना। मीन्स अगर तार भी नहीं आ रहा ना, आपको ध्यान रखना हाथ में चिपचिपी बन जाए ना, वाइट वाइट से हो जाए ना हाथ के अंदर, कि हाथ में लेने से, तो तब समझ जाना कि चाशनी बन गई, मैंने गैस बंद कर दिया है। हाँ ध्यान रखना चाशनी बहुत गर्म होती है तो चाशनी का ध्यान रखना आपके हाथ में लग नहीं जाए आपके, है ना? गरम गरम, है ना? ठीक है, अब फिर मैं क्या करूँगी, मेरी चाशनी हो गई है। तो मेरी चाशनी के बाद मैं क्या करूँगी, है ना, हल्की सी ठंडी कर लूँगी चाशनी, ज़्यादा नहीं, पाँच दस मिनट, पाँच मिनट बाद ओनली। हम लोग जो गुने लिए थे ना, हमने बनाए थे ना, उसमें एक एक करके डाल देंगे, इकट्ठा भी डाल सकते हो और फिर क्या चिमटा लेंगे, चपाती बनाते ना, उसकी हेल्प देखो मैं जैसे कर रही हूँ ना, वैसे देखो एक एक करके डालो आप इसमें, ठीक है। अब इसमें से ना चीम इससे डाल के, अब पता है इसको हाथ से भी इसको चेंज कर सकते हैं। आप देखो इसको मैं चिमटे से कर रही हूँ ना, अपने ना फिंगर ज़्यादा गर्म नहीं होती है, आराम से धीरे धीरे करोगे ना तो आराम से बन जाएगा। इसको मैंने चिमटे से कर दी, इसको चम्मच से भी कर सकते हो आप। आप ना चम्मच से देखो, मैं बताती हूँ आपको, इसको चम्मच से कर सकते हो आप। देखो अभी ये आपसे चिमटे से बन जाए तो ठीक है, अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है ना तो आप ना चम्मच से ना भी ना उसको चेंज कर सकते हो, वैसे हाथ से भी कर सकते हो उसको, कोई वो नहीं। देखो मैं बताती हूँ हाथ से भी करना आपको, देखिए आप ऐसे भी कर सकते हो बस। और कब निकालना, बस हैंड टू हैंड निकालते जाओ और एक प्लेट में रखते जाओ, कुछ इस चारों तरफ शक्कर लग जाएगी इसमें। देखो आराम, और लेकिन पता है ध्यान रखना आराम से निकालना, इसमें शक्कर वैसे ही लग जाती है, आराम से निकालना। देखिए आप बस सेम ऐसे करना। फिर अभी देखना पूरी, और एक आइडिया देती हूँ मैं आपको अभी कि जैसे ना ये आपने है ना चाहिए अभी थोड़ा सा और कर लीजिए, एक बार बता देती हूँ मैं आपको। देखिए बस देखो आप निकल रही ना, बस ऐसे ऐसे। और हाँ ध्यान रखना प्लेट के अंदर दूर दूर रखना, शक्कर में से निकालने के बाद में पास पास रखोगे ना तो ये चिपक जाएंगे, इसको दूर दूर रखना। और एक आइडिया बताती हूँ मैं आपको, जैसे आपने डालिया, मान लो आपको शक्कर नहीं लग रही है तो आप क्या करना, एक चम्मच लेना, उससे ना इसके ऊपर नीचे से शक्कर डालते जाना, तो उससे क्या वो उस पर लग जाएगी। अब देखो ये वाला बताती हूँ, अब इसमें क्या बची हुई शक्कर बनी ना, इसमें सबको डाल दो, इसमें क्या करके निकालो तो परेशान हो जाओगे आप। तो आप सोचा के स्पून से ऐसे हिलाना, चम्मच से चारों तरफ हिलाते रहना, ऐसे हिलाए ना आपने, इसको मिक्स करना ताकि इसके ऊपर चारों तरफ शक्कर चढ़ जाएगी इसके ऊपर। फिर हम क्या करेंगे, एक प्लेट लेंगे, उसमें क्या करेंगे, अभी देखो मैं कर रही हूँ ना वैसे ही करना आप। अब इसको ना, अभी अभी इसको भी क्या दूर दूर रखना है, इसको नहीं जैसे मैं स्पून से निकाला तो चिपक गई, इकट्ठा करके रख दूँ तो ये चिपक जाएंगे ठंडे होने पे, फिर आप कितना भी कोई छूटेंगी नहीं, फिर टूट जाएगा ये, ठीक है। तो इससे क्या करना आप एक एक करके करना है आपको। देखो मैं कर रही हूँ ना ऐसे ऐसे दूर दूर, हाँ बस सेम ऐसे करना है आपको। देखो बस आपको ऐसे दूर दूर करना है, इससे क्या होगा कि ठंडे होने पे चिपकेंगे नहीं और एक एक बने रहेंगे आपको, सेम जैसे डाला था ना, जैसे बनाया था ना आपने इसके अंदर डाला था वैसे ही रहेगा फिर। देखिए आप, फिर अपना ये ठंडा होने के लिए रख देना आप, हैंड पेंट किसी बॉक्स में मत भरना, अभी इसको ठंडा होने देना, फिर उसके बाद में रखना। तो जब से ठंडी हो जाएगी ना तो आपको ये शक्कर चढ़ाई थी ना वो सब वाइट वाइट सी दिखने लग जाएगी, अभी देखना। अब आप देखो आपने शक्कर चढ़ाई थी ना, सेम हो गया ना ये, देखिए आप चढ़ गई ना, दिख गई ना, बिल्कुल मार्केट जैसे लग रहे हैं, मार्केट से भी अच्छे बने हैं। तो ना आप बस मेजरमेंट का ध्यान रखना, ऑयल जो मोन देते हो उसका ध्यान रखना, शक्कर का ध्यान रखना, कब आपको दिन जैसे मैंने बताया ना उसको फॉलो करते जाओगे ना तो आपका सेम ऐसा ही बनेगा, ठीक है। तो आप इसको बनाओ, फिर ठंडे होने के बाद बॉक्स में भर देना आप। अभी गर्म मत भरना, ख़राब हो जाएगी, जब ठंड हो जाए तब भरना, ठीक है। तो आपको अगर ये पसंद आ रहे हैं ना तो आप बस अब क्या करते हो, देर क्यों, आप बनाओ इसको जैसे मैंने बताया वैसे। और आप अपने जो मिलने वाले उनको भी शेयर करो ताकि वो भी परेशान ना हो और वो भी बना ले ऐसे। और आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हो तो आ, आप सबको शेयर भी करना। और जिसने अभी तक लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर देना ताकि मैं आपको अच्छे अच्छे वीडियो लाती रहूँ आपके लिए। और मेरी वीडियो को देखने के लिए thank you so much.